Hello friends, welcome to Pragati classes. और आज की वीडियो में हम करने वाले हैं वाक्य भेद। ठीक है, तो इस वीडियो में हम इस चीज़ को कवर करेंगे कि आखिरकार वाक्य भेद कितने तरह के होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं और किस तरीके से आप क्या कर सकते हैं कि एक वाक्य भेद के प्रकार को आप दूसरे में चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम बिना टाइम वेस्ट किए हुए। तो जो बेसिकली वाक्य भेद क्या होता है कि शब्दों का वह सार्थक समूह जो किसी ना किसी भाव को प्रकट करता हो वह वाक्य कहलाता है। आपको पता है कि आप भी डेली में कुछ ना कुछ वाक्य बोलते रहते होंगे, मतलब उसमें क्या है कि कोई भी वाक्य किस तरीके से बना है कि बहुत सारे शब्द मिले और उससे क्या हुआ कि एक वाक्य बन गया, और जिससे हमें क्या पता चला, किसी ना किसी तरह का भाव पता चला कि व्यक्ति वास्तविक में कहना क्या चाह रहा था। ठीक है, आम हमारा एक शब्द है, और लेकिन अगर कोई बोले कि मैं आम खा रहा हूँ, इसका मतलब उसके भाव हैं कि वो आम खाना चाहता है। ठीक है, तो इस तरीके से हमें पता चल जाता है कि वाक्य इसी चीज़ को हम कहते हैं। अब हम ये देख लेते हैं कि आखिरकार ये जो रचना के आधार पर, ठीक है, रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं और किन किन तरह के होते हैं, जिन्हें वाक्य रूपांतरण के नाम से भी जाना जाता है। तो अगर मैं आपको बता दूं कि रचना के आधार पर क्या है कि वाक्य को तीन भेद होते हैं। पहला होता है हमारा साधारण या सरल वाक्य, ठीक है, नॉर्मल सा वाक्य, एकदम कॉमन सा, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, एकदम सिंपल सा जो हम कह सकते हैं वो हमारा होता है कि ये सरल वाक्य या साधारण वाक्य। वहीं दूसरा हमारा होता है संयुक्त वाक्य। संयुक्त वाक्य में आपको नाम से पता चल रहा है कि कहीं ना कहीं कुछ चीज़ों को हम जोड़ने वाले हैं, शायद दो वाक्य को जोड़ें या दो ऐसी चीज़ों को जोड़ें जिससे कि एक नया वाक्य उत्पन्न हो सके। थर्ड है हमारा मिश्र या मिश्रित वाक्य। इसमें हमें नाम से पता चल रहा है कि कुछ ना कुछ तो मिश्रित, कहते हैं ना मिश्रण का कुछ हम घोल बना रहे हैं, ये इस तरह की चीज़ें। ठीक है, तो इसमें कहीं ना कहीं कुछ चीज़ों को मिलाया जाएगा और उससे एक नया वाक्य बनाया जाएगा। तो आप इन बातों को समझ गए होंगे कि रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं। तो अब स्टार्ट करते हैं हम कि समझने के लिए कि आखिरकार ये जो साधारण ये सरल वाक्य है कहते किसे हैं भाई। तो भाई सरल वाक्य में क्या है कि एक उद्देश्य रहता है और एक ही विधेय होता है। मतलब एक उद्देश्य रहेगा कि जैसे अगर कोई कहता है कि भाई मैं मैं बाजार जाता हूँ या मैं बाजार जा रही हूँ, तो उसका एक ही उद्देश्य है कि वो बाजार जाता है या तो वो बाजार जा रही है। एकदम उसका उद्देश्य पता चल गया हमें कि हाँ भाई वो खाना खा रही है, ये उसका उद्देश्य है, या तो वो वो पढ़ना चाहती है तो ये भी उसका एक उद्देश्य है। ठीक है, तो यहाँ पे हम बात करते हैं ता है ती है की, कि एकदम पता चलता है भाई राम गेंद से खेलता है, तो इसमें हमें सिंपल पता चल रहा है कि हाँ भाई उस, उसका उद्देश्य यही है कि उसका गेंद से खेलने का उद्देश्य चल रहा है। एक ही विधेय होता है और इसमें एक ही क्रिया होती है, एक ही चीज़ की क्रिया होगी कि अगर खेलना है तो खेलना, पढ़ना है तो पढ़ना। ये नहीं कि हाँ राम गेंद खेलता है और आ, मतलब पढ़ाई भी करता है, ऐसा नहीं है। ठीक है, साधारण और सरल वाक्य में क्या होता है, केवल एक ही क्रिया होती है और जो मुख्य क्रिया होती है मुख्य बस वो वही होती है और कुछ नहीं होता। और इसमें उपवाक्य नहीं होते, इसमें कोई ना ऐसा नहीं है कि हाँ एक हमारा उपवाक्य होगा और एक उस पर डिपेंडेंट वाक्य होगा, ऐसा कुछ नहीं है। अगर इसके मैं एग्जाम्पल की बात करूँ तो हमारा पहला है कि राम गेंद से खेलता है। जैसा कि मैंने आपको बता दिया कि हाँ भाई राम गेंद से खेलता है, तो हमारे पास क्या है, एक ही उद्देश्य है राम का, एक ही विधेय आपको दिखाई दे रहा है, क्रिया एक ही है खेलना, और यही मुख्य क्रिया है। दूसरा अगर हम देखें, रावण तीनों लोगों का स्वामी बनना चाहता है, चाहता था, तो इसका मतलब उसका एक उद्देश्य था ना कि हाँ वो तीनों लोगों का क्या करे कि स्वामी काश बन पाता है ना। और उसमें क्या है कि एक ही क्रिया है कि हाँ वो बनना चाहता है वहाँ का स्वामी। और वही हम नेक्स्ट देखें कि वह प्रतिदिन घर का कार्य करने के बाद भी समय पर कार्यालय पहुँचती है। मतलब यहाँ पे बता रहे हैं कि भाई मतलब घर का काम भी करती है, उसके बाद समय पे कार्यालय भी पहुँचती है। तो ये जो है हमारा बेसिकली क्या है कि इसमें एक ही उपवाक्य है, ठीक है। इसमें क्या है कि मतलब कि कोई ऐसा नहीं कि इसमें उपवाक्य वैसे तो नहीं होते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम देखें कि एक ही वाक्य है और उसकी ही एक मुख्य क्रिया है और कोई फालतू की क्रियाएँ यहाँ पे नहीं है। और ये बात मैं आपको नोट करने वाली है कि आवश्यक नहीं है कि जो सरल वाक्य होते हैं वो छोटे ही होते हैं। नहीं, कई लोग सोचते हैं कि आखिरकार सरल वाक्य का ये मतलब है कि वो छोटा रहेगा, नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये थर्ड वाला एग्जाम्पल, थर्ड वाला एग्जाम्पल कितना बड़ा है कि वह प्रतिदिन घर का कार्य करने के बाद भी समय पर कार्यालय पहुँचती है। ये भी हमारा एक सरल वाक्य है। नेक्स्ट हम चलते हैं संयुक्त वाक्य की तरफ। संयुक्त वाक्य में क्या होता है कि दो या दो से अधिक स्वतंत्र वाक्य होते हैं, दोनों स्वतंत्र है अपनी जगह पे, ठीक है, लेकिन योजक चिन्ह के द्वारा उसको जोड़े रखते हैं। अब योजक चिन्ह क्या होते हैं यह बात आप समझ लीजिए कि योजक चिन्ह कौन कौन से होते हैं, आप याद कर लीजिएगा कि योजक चिन्ह में हमारे इंक्लूड होते हैं किंतु, परंतु, तथा, इसलिए, अथवा, अन्यथा, अतः, ये सारे के सारे क्या है, योजक शब्द होते हैं। योजक शब्द क्या होते हैं कि समुच्चय बोधक अव्यय होते हैं, ठीक है, अव्यय होते हैं। इसको कहीं पे भी लगाओ, स्त्रीलिंग पुल्लिंग एक ही जैसा रहता है, इसका चेंज नहीं होता कुछ भी। जैसे कि एग्जाम्पल देख लो आप, समझ लो मुझे बुखार था इसीलिए मैं विद्यालय नहीं जा सका। कोई बच्चा होगा उसको बुखार था, ठीक है, तो मुझे बुखार था ये कि इंडिपेंडेंट वाक्य, मैं चाहूँ तो मैं कह सकती हूँ कि हाँ किसी ने मुझसे पूछा कि हाँ भाई मतलब तुम स्कूल क्यों नहीं आए, आए थे, तो मैंने कहा कि ठीक है मुझे बुखार था, तो ये एक इंडिपेंडेंट वाक्य है। मैं विद्यालय नहीं जा सका, ये भी एक इंडिपेंडेंट वाक्य है कि किसी ने पूछा कि भाई क्या तुम विद्यालय गए थे, तो उसने बोला नहीं मैं विद्यालय कल नहीं जा सका, ठीक है। तो ये दोनों इंडिपेंडेंट है पर इसको जोड़ दिया गया किस चीज़ से, कौन सी योजक से, इसलिए से। नेक्स्ट अगर हम देखें कि वह बाजार गया और उसने सामान खरीदा, कोई बच्चा होगा बाजार गया होगा और उसने सामान खरीदने की सोची होगी, तो वो बाजार गया भी एक इंडिपेंडेंट है, उसने सामान खरीदा। अगर मैं चाहूँ तो इन दोनों को अलग अलग लिख सकती हूँ, फिर भी इसको एक योजक के द्वारा जोड़ दिया गया है और वो योजक कौन सा है, और, ठीक है। मजदूर मेहनत करता है परंतु उसे लाभ नहीं मिलता, तो ये दोनों के दोनों बाकी क्या है यहाँ पे इंडिपेंडेंट है। मजदूर मेहनत करता है ये बात ठीक है, उसे लाभ नहीं मिलता ये भी, ये तो कहीं पे भी हम यूज़ कर सकते हैं, जरूरी नहीं कि मजदूर के लिए यूज़ करेंगे। हम कहेंगे कि भैया क्या है कि एक स्टूडेंट पढ़ाई तो करता है पर उसे लाभ नहीं मिलता, तो ये दोनों इंडिपेंडेंट वाक्य है, फिर भी इनको एक योजक से जोड़ दिया गया है। बादल घिरे अथ तथा अंधेरा छा गया। अब मैं ऐसा बोल सकती हूँ हाँ यहाँ पे बादल घिर गए थे, ठीक है, तो ये हमारा एक इंडिपेंडेंट है। और अंधेरा छा गया, हाँ जी कल क्या हुआ था कि आ, बहुत ज़्यादा अंधेरा छा गया था, है ना, तो ऐसे तो कोई भी बोल सकता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि मैंने उसकी बहुत प्रतीक्षा की, कि मैंने तो उसका बहुत ज़्यादा वेट किया, जिससे किसी ने पूछा कि हाँ भाई तुम तो अकेले चले गए थे और तुम्हारा तो वो रीना वेट कर रही थी, तो हमने कहा कि भाई क्या करूँ, मतलब मैं तो उसकी प्रतीक्षा कर रही थी, है ना, तो किंतु वह नहीं आया। वह नहीं आया भी नॉर्मल सा एक इंडिपेंडेंट बाकी में कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं हम कि हाँ वो नहीं आया, मैं तो मैं वेट कर रही हूँ बट वो नहीं आया, मैं जा रही हूँ, कुछ भी इस तरह का। ये दोनों इंडिपेंडेंट है, अलग अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं, फिर भी योजक से इसको जोड़ दिया गया है। नेक्स्ट है हमारा कि एक नोट करने वाली बात यह है कि जो संयुक्त वाक्य होते हैं उनमें कभी-कभी अव्यय शब्दों का लोप भी किया जाता है, ठीक है। क्या सोचा था क्या हो गया, है ना, इसमें देखिए क्या सोचा था, ये भी हमारा इंडिपेंडेंट है, क्या हो गया ये भी इंडिपेंडेंट है। आप कहेंगे योजक नहीं जुड़ा फिर संयुक्त कैसे हुआ, तो हो सकता है इसमें लोप हो गया है, ठीक है, इसमें अव्यय शब्द का लोप हो गया, यूज नहीं किया उन्होंने, वरना वो कह सकते थे कि क्या सोचा था और क्या हो गया, ठीक है, यूज कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने लोप कर दिया यहाँ पे। नेक्स्ट अगर हम देखें मिश्र और मिश्रित वाक्य, तो मिश्रित वाक्य वो वाक्य होते हैं जिनमें एक से अधिक उपवाक्य होते हैं, मतलब दोनों ही अपने अपनी जगह पे उपवाक्य हैं, ठीक है, उनका मेन रोल है, लीड रोल है। लेकिन इस प्रकार के वाक्य में क्या होता है, एक प्रधान उपवाक्य होता है और दूसरा जो है उस पर आश्रित होता है, ठीक है, कि उस पर डिपेंडेंट है। जो उपवाक्य आश्रित होते हैं उन्हें आश्रित उपवाक्य कहते हैं। भाई जो डिपेंडेंट है उसको हमने कहा आश्रित उपवाक्य है क्योंकि वो उस पर डिपेंडेंट है। और यह उपवाक्य आपस में व्याधिकरण योजकों से जुड़े रहते हैं। यहाँ पे व्याधिकरण योजकों से वो जुड़े रहते हैं। कौन कौन से हैं याद कर लेना नाम, जब, तब, जहाँ, वहाँ, की, क्योंकि, अगर, यदि इत्यादि होते हैं। अब अगर मैं बात करूँ एग्जाम्पल्स की, तो जब गीता ने मेहनत की तब वह प्रथम आई, ठीक है। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, योजक जोड़ रहे हैं, जब, तब, इस तरीके से ना यहाँ पे जोड़ा जाता है। यहाँ पे हमेशा आपको दो इस तरह का कॉम्बो मिलेगा, कॉम्बिनेशन है ना, एक के साथ एक फ्री। जब गीता ने मेहनत की तब वह प्रथम आई, मतलब अगर वो गीता मेहनत ना करती तो वो प्रथम नहीं आती है ना, डिपेंडेंट है कि हाँ भाई मेहनत नहीं करती तो नहीं आती, लेकिन उसने मेहनत की इसीलिए ही वो आई, वरना वो ऐसा नहीं आती। तो ये यहाँ पे आपने देख लिया कि किस तरह से डिपेंडेंसी बन रही है। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि जो छात्र परिश्रम करते हैं वे ही सफल होते हैं। यहाँ पे डिपेंडेंट चल रहे हैं कि भाई छात्र अगर परिश्रम करेंगे तभी सफल होंगे, ऐसा नहीं कि हाँ बिना परिश्रम करे हुए ही सफल हो जाएंगे। जैसे ही सूर्यास्त हुआ चारों तरफ अंधेरा छा गया, मतलब सूर्यास्त हुआ तभी अंधेरा छाया, अगर सूर्यास्त नहीं हुआ होता तो शायद अंधेरा ना छाया होता। यद्यपि वह दुबला पतला था तथापि वह ताकतवर है, मतलब दुबला पतला तो है वो पर ताकतवर है, ठीक है। वह विद्यालय नहीं आया क्योंकि वह बीमार है। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि विद्यालय क्यों नहीं आया, क्योंकि वह बीमार है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ रचना के आधार पर वाक्यों में किस तरीके से आप परिवर्तन करेंगे, क्योंकि एग्जाम में यही आने वाला है।
अब यहाँ से मैं आपको बता दूँ कि सरल वाक्य से संयुक्त वाक्य में आप कैसे बदलेंगे। तो हमारा पहला है सरल वाक्य में मैं आपको बता दूँ कि चाय या कॉफ़ी में से कोई पी ले, पी लेंगे, ठीक है? चाय या कॉफ़ी में से कोई पी लेंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल था कि माँ ने गोलू को डॉक्टर माँ ने गोलू को डांट कर सुलाया, ठीक है? उसको डांटा और उसको कहा कि तू सो जा। और यहाँ पे हम पहले वाक्य में कह रहे थे कि चाय या कॉफ़ी में से कोई पी लेंगे हम। मतलब कोई होगा, वो बोल रहा होगा कि हाँ चाय या कॉफ़ी में से मतलब कोई पी लेंगे हम मतलब जो मेरी मर्ज़ी होगी। तो यहाँ पे अगर कहे, कहा जाए कि नहीं, संयुक्त वाक्य में बदलो तो किस तरीके से बदलेंगे आप? कि चाय पी लेंगे या कॉफ़ी पी लेंगे, ठीक है? या हमने क्या योजक जोड़ दिया ना यहाँ पे हमने कि चाय पी लेंगे या तो कॉफ़ी पी लेंगे। और यहाँ पे देखो कि माँ ने गोलू को डांटा और सुला दिया। और यहाँ पे हमने यूज़ कर लिया संयुक्त वाक्य में कन्वर्ट करने के लिए। इस तरीके से आपको क्या करना है, सिचुएशन के अकॉर्डिंग कोई भी योजक जोड़ लेना है। अगर सरल वाक्य से मिश्र वाक्य में कहे, सरल वाक्य के एग्जाम्पल दो देख लो, लापरवाह मजदूर छत से गिर गया। और दूसरा है कि ईमानदार व्यक्ति का सभी आदर करते हैं। मिश्र वाक्य में बदलने के लिए कहा है तो जो मजदूर लापरवाह था वह छत से गिर गया, है ना। यहाँ पे डिपेंडेंसी दिखानी पड़ेगी कि भाई जो मजदूर लापरवाह था वही गिरा, जो नहीं थे वो नहीं गिरे। जो व्यक्ति ईमानदार होता है सभी उसका आदर करते हैं कि अगर व्यक्ति ईमानदार नहीं होगा तो उसका आदर कोई नहीं करेगा। तो यहाँ पे हमने देख लिया कि किस तरह से डिपेंडेंसी बन रही है। संयुक्त वाक्य से सरल वाक्य में अगर बदलना हो, संयुक्त वाक्य का एग्जाम्पल है कि सालू आई और पढ़ने लगी, भाई स्कूल से आई होगी पढ़ने लगी। घबराओ मत और कविता सुनाओ। कोई टीचर रहा होगा, वो बच्चा क्या होगा, बहुत घबरा रहा होगा, उसको कहा होगा घबराओ मत कविता सुनाओ। सरल वाक्य में किस तरीके से बदलेंगे, सालू आकर पढ़ने लगी, है ना, सालू आकर पढ़ने लगी। और ये दूसरा अगर हम देखें, बिना घबराए कविता सुनाओ, एकदम सरल वाक्य हो गया कि सालू अगर भाई पढ़ने लगी, बिना घबराए कविता सुनाओ, मतलब ये नहीं घबराओ मत और कविता सुनाओ, नो। यहाँ पे हमने क्या करा, योजक को हटा दिया। नेक्स्ट अगर हम बात करें संयुक्त वाक्य से मिश्र वाक्य के लिए, तो हमारे यहाँ पे दो एग्जाम्पल है कि घंटी बज गई और बच्चे कक्षा में जाने लगे, और ये है राधा आई तो रेखा चली गई। अब मिश्र वाक्य में किस तरीके से बदलोगे, जब घंटी बज बजा तो बच्चे कक्षा में जाने लगे, है ना, कि घंटी ब, ब, बजा तभी जाने लगे, अगर नहीं बजा होता तो बिल्कुल ना जाते। जब राधा आई तब रेखा चली गई, है ना, कि जब राधा आई भाई तभी रेखा गई। नेक्स्ट है हमारा सरल वाक्य से संयुक्त वाक्य तथा मिश्र वाक्य में, ठीक है। यहाँ पे हम साथ में ही देख लेंगे। कक्षा में अध्यापक आते ही सभी शांत हो गए, ये सरल वाक्य में। कहे संयुक्त वाक्य में बदलो तो कहना कि कक्षा में अध्यापक आया और सभी शांत हो गए। मिश्र वाक्य में कहे तो डिपेंडेंसी दिखानी पड़ेगी, जैसे ही कक्षा में अध्यापक आया वैसे ही सब शांत हो गए। मतलब अगर टीचर ना आया होता तो वो शांत ना होते, हैं ना, ऐसा ही होता है ना यूजुअली। अगर सरल वाक्य यहाँ पे अब नेक्स्ट एग्जाम्पल देख रहे हैं कि माँ के आते ही दोनों बच्चे उनसे लिपट गए।
तो अब इसको संयुक्त वाक्य में बदलो तो यहाँ पे कोई योजक जोड़ना पड़ेगा। योजक जनरली क्या होता है कि जो एग्ज़ाम में आपका आएगा उसमें आपको और जोड़ देना, ठीक है? और ना काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल होता है और आराम से आप जोड़ सकते हैं कि माँ आई और दोनों बच्चे उनसे लिपट गए। मिश्र वाक्य में कहे, जो ही माँ आई दोनों बच्चे उनसे लिपट गए, मतलब माँ के आने के कारण ही बच्चे उनसे लिपट गए। तो फ्रेंड यही था हमारा ये जो पूरा का पूरा रचना के आधार पर बाकी के प्रकार। तो अगर आपको वीडियो समझ में आई हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए और अगर हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.